चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं चूरू की। चूरू में कई ऐतिहासिक इमारतें प्रशासन की बेरुखी के चलते दम तोड़ रही हैं। पर्यटन स्थलों के इस हालात पर संबंधित विभाग की नजर भी नहीं जाती। कई इमारतें तो हिंदी फिल्मों का गवाह भी बन चुकी हैं, लेकिन प्रशासन और सरकार की अनदेखी ये धरोहर जो ऐतिहासिक हैं अब कहीं ना कहीं गुमनामी में दफन होती जा रही है।
एक तरफ प्रदेश सरकार राजस्थान की सांस्कृतिक विरासत और ऐतिहासिक धरोहरों को सहेजने के लिए कई कदम उठा रही है ताकि राजस्थान का इतिहास संरक्षित किया जा सके और सूबे को पर्यटन के मामले में भी अग्रणी प्रदेश बनाया जा सके, लेकिन चूरू जिला मुख्यालय पर बने पर्यटन स्थल का हाल बुरा है। जिला मुख्यालय पर दर्जनों ऐतिहासिक हवेलियां हैं जिनकी बनावट और उनमें बने भित्ति चित्र आम लोगों और पर्यटकों को अपनी तरफ झट से खींच लेते हैं, लेकिन प्रशासन और संबंधित विभाग की उदासीनता के चलते इन स्थलों का हाल बुरा है।
सरकार को कोई लेना देना नहीं है, जोड़ा जर्जर हो चुका है।
पुरानी कलाकृतियों से लैस हवेलियां खंडहर में तब्दील हो रही हैं के मालिक करीब पचास साल पहले इन हवेलियों को वीरान छोड़कर देश के दूसरे हिस्सों में चले गए, लेकिन सरकारी विभागों ने इस तरफ कोई ध्यान नहीं दिया। इन्हीं हवेलियों में से एक हवेली हवा महल के नाम से जानी जाती है, जिसमें ग्यारह सौ खिड़कियां हैं, जबकि जयपुर के हवा महल में महज ढाई सौ खिड़कियां हैं। चूरू का ये हवा महल अपने आप में ऐतिहासिक है, लेकिन अब धीरे धीरे खंडहर हो रहा है।
हाँ, सेठानी जोड़ा एकदम लावारिस है, कोई देखभाल नहीं है। चारों तरफ घास उगी हुई है, गंदगी पड़ी हुई है। उसकी एक साइड की दीवार गिर चुकी है, प्लस्तर उगड़ गया है, उस पर जो चित्र बने हुए थे वो धुंधले हो गए हैं, दिखाई नहीं देते।
इन हवेलियों पर भू माफिया की भी नजर पड़ चुकी है। कई ऐतिहासिक इमारतों के फर्जी कागजात तैयार कर जिला प्रशासन से मिली भगत कर इन्हें तुड़वाकर व्यावसायिक कॉम्प्लेक्स खड़े कर दिए गए, जबकि उन्नीस सौ इक्यानवे में पर्यटन विभाग की तरफ से पधारो म्हारे देश की तर्ज पर एक होटल का निर्माण किया गया, जिसका नाम चिरमी होटल रखा गया। लेकिन जिला प्रशासन और सरकार की अनदेखी के चलते आर टी डी सी का चिरमी होटल कुछ साल पहले बंद हुआ और अब खंडहर बन चुका है। यहाँ बना सेठ भगवान दास बागला ने लगभग सौ साल पहले अपनी पत्नी के नाम पर सेठानी का जोहड़ा बनवाया था। ये जोहड़ शहर से पाँच किलोमीटर दूर था, जिसमें बरसात का शुद्ध मीठा पानी भरता था और पूरा शहर इसी जोहड़ का पानी पीता था। जोहड़ के चारों तरफ बने गुंबद में एक से एक भित्ति चित्र उकेरे गए थे। इन ऐतिहासिक इमारतों में कई फिल्मों की शूटिंग तक हो चुकी है। हिंदी फिल्म गुलामी का फेमस गाना भी यहीं फिल्माया गया था।
सेठानी का जोड़ा जो है वो सेठ राय बहादुर भगवान दास की पत्नी द्वारा बनवाया हुआ जोड़ा है। उस समय राजस्थान में पीने के पानी का संकट था, तो प्राकृतिक जल स्रोतों के रूप में वर्षा के पानी को एकत्र करके और इस प्रकार के जोहड़ और तालाब में एकत्र करके पानी की सप्लाई आम जनता में की जाती थी। प्रसिद्ध फिल्म निर्देशक और प्रोड्यूसर जे पी दत्ता की फिल्म गुलामी की शूटिंग भी इस जोड़ के आसपास और लाइन पुलिस के रेतीले टिब्बों में हुई थी।
फिलहाल यही कहा जा सकता है कि अगर ऐसी ऐतिहासिक धरोहरों का ख्याल वक्त रहते नहीं किया गया तो इतिहास धीरे धीरे सिर्फ कागजों में सिमट कर रह जाएगा। Narendra Rathore, Zee Media, Churu.